दोस्तो कल अमेरिका के अंदर बहुती महत्वपूर्ण जीडीपी का डेटा आ चुका है मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 5.2 प्रतिशत पे आ सकता है लेकिन एक्चुल में डेटा आया है 4.9 परसेंट पे यानि के दोस्तो मार्केट के एक्सपेक्टेशन से जीडीपी नीच आया है जो डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव था उसी तरह से अमेरिका के अंदर PCE प्राइजेस का डेटा भी आया है मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 2.8 प्रतिशत पे आ सकता है लेकिन एक्चुल में डेटा आया है 2.6 प्रतिशत पे यानि के ये डेटा भी डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव था तीसरा महत्वक पुर्णा डेटा आया था कोर PCE प्राइजेस का मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 2.3 प्रतिशत पे आ सकता है लेकिन एक्चुल में डेटा आया है 2 प्रतिशत पे तो ये डेटा भी डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव था चौथा महत्वक पुर्णा डेटा था इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 2.14.000 के पास आ सकता है लेकिन एक्चुल में डेटा आया है 2.5.000 के पास जैसे कि हमने आपको लगातार पताया है जॉबलेस क्लेम्स मतलब अनेम्प्लोईमेंट रेट तो अगर अनेम्प्लोईमेंट रेट एक्सपेक्टेशन से कम आई है तो वो डॉलर इंडेक्स के लिए अच्छी न्यूस थी उसके बावजूद आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर कल पीनट पैटन से ब्रेकडाउन आया है तो जैसे कि हमने देखा कि कल जो अमेरिका के अंदर चार महत्वपूर्ण डेटा आये ये चार डेटा में से तीन डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव थे और इनिशल जोबलेस क्लेम्स का डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए अच्छा था ये डेटा आने के बाद डॉलर इंडेक्स ने पीनट पैटन से ब्रेकडाउन दिया है और ये पीनट पैटन के लो के पास अभी डॉलर इंडेक्स काम कर रहा है दोस्तों ये लो तूटना बहुत ही जरूरी है अगर डॉलर इंडेक्स आज ये पीनट पैटन का लो नीचे की तरब तोड़ता है तो हमें लगता है डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरावट आ सकती है लेकिन जैसे के हमने आपको बताया है कि ये लो के नीचे क्लोजिंग होना बहुत ही जरूरी है ये लो के नीचे जब क्लोजिंग होगी तो ही डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरावट आएगी जो गोल्ड सिल्वर के लिए हमें लगता है बहुत ही पॉजिटिव होगी डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरावट इस वज़े से आ सकती है क्योंकि डॉलर इंडेक्स के चार घंटे के चार्ट के ओपर आप इनवर्टेड फ्लैक पैटन को देख सकते हो ये पीनट पैटन से तो ब्रेकडाउन आ चुका है तो अगर ये पीनट पैटन का लो डॉलर इंडेक्स आज नीचे की तरफ तोड़ता है और उसके नीचे क्लोजिंग देता है तो ये फ्लैक पैटन का टार्गेट आ रहा है 99.6 डॉलर के पास एनके दोस्तों एक बड़ी गिरावट यहा से डॉलर इंडेक्स में आ सकती है लेकिन ध्यान रहे उसके लिए ये पीनट पैटन का जो लो है वो तूटना बहुत ही ज़रूरी है तो अगर ये पीनट पैटन का लोग तूटा तो डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ी गिरा वटाएगी जो गोल्ड सिलुवर के लिए पॉजिटिव होगी आज भी भारते समय अनुसार शाम को साथ बजे अमेरिका के अंदर कल की तरह ही बहुती महत्वपूर्ण एकोनोमिकल डेटा आने वाले है और ये डेटा हमें लगता है साथ बजे के बाद डिसाइड करेंगे के डॉलर इंडेक्स ब्रेकडाउन देता है यह भी डॉलर इंडेक्स के अंदर यहाँ से एक अच्छा उच्छाल उपरी तरब आता है पहिला डेटा जो भारते समय अनुसार शाम को साथ बजे अमेरिका के अंदर आने वाला है वो है US Durable Goods Orders का दूसरा महत्वपूर्ण डेटा आएगा US Core Durable Goods Orders का तीसरा महत्वपूर्ण डेटा भारते समय अनुसार शाम को साथ बजे आने वाला है US PCE Price Index का चौथा महत्वपूर्ण डेटा आएगा US Core PCE Price Index का पाचवा महत्वपूर्ण डेटा आएगा US Building Permits का और भारते समय अनुसार रात को साड़े आठ बजे वी एक महत्वपूर्ण डेटा आएगा और ये डेटा है US New Home Sales का दोस्तों ये बहुती महत्वपूर्ण डेटा है और हमें लगता है ये डेटा आने के बाद डॉलर इंडेक्स उसका अगला मूद डिसाइड कर सकता है और आज शुक्रवार भी है तो आज की क्लोजिंग डॉलर इंडेक्स के लिए बहुती महत्वपूर्ण है तो अगर आज की closing dollar index ये peanut pattern के low के नीचे देता है तो daily chart के उपर भी breakdown confirm होगा और weekly chart के उपर भी breakdown confirm हो जाएगा और उस वज़ा से हमें लगता है अगले हफते जब Christmas है तो gold silver के अंदर ये breakdown के बाद एक बड़ी तेजी बन सकती है लेकिन दोस्तों याद रहे आज की closing ये peanut pattern के low के नीचे आना बहुत ही जरूरी है ये सभी महत्वपूर्ण economical data आने के बाद अगर dollar index ये low से तेजी दिखाता है और उसके उपर ही जाकर close होता है तो हमें लगता है Christmas के हफते में gold silver में गिरावट भी आ सकती है तो अगले हफते gold silver के अंदर गिरावट आती है के तेजी बनती है ये आज के dollar index की closing के ऊपर depend है तो आज के data का इंतजार definitely करें तो अगले हफते gold silver के अंदर गिरावट आएगी या फिर तेजी बनेगी उसके लिए आपको क्या देखना है ये हमने आपको ये वीडियो के अंदर बता दिया है तो आपको ये data के उपर ध्यान रखना चाहिए हमने हमारे पिछले सनवार के वीडियो में हमारे members के लिए ये clearly बताया था कि gold के लिए America का data positive है तो अगले हफते gold के अंदर positive नजरिया ही रखे आप देख सकते हूँ ये हफते अब तक के 5 दिन gold के अंदर एक छोटी तेजी बनी है उसी तरह से हमने silver के बारे में भी हमारे members को ये clearly बताया था कि silver का data भी थोड़ा positive है लेकिन possible है कि एक छोटी गिरावट आ सकती है और उसके बाद तेजी बन सकती है आप देख सकते हो पहले ही दिन somewhere को एक गिरावट आई थी लेकिन उसके बाद से पिछले 5 दिनों में एक अच्छी तेजी यानिके एक छोटी तेजी silver के अंदर रही है यानि के दोस्तों आप वीडियो के अंदर clearly देख सकते हो अमेरिका के अंदर जो future का data gold silver के लिए आता है वो कितना important है और किस तरह से अगले हफते का train decide कर सकता है तो अगर किसी को ये अमेरिका के future का data analysis चाहिए तो आप हमारे channel के member बन सकते हो वीडियो के निचे आप join बटन के ऊपर click कर सकते हो और हमारी membership को ले सकते हो हर Saturday या फिर Sunday को हमारा अमेरिका का future data analysis आया करेगा जो आपको अगले हफते के लिए definitely मदद कर सकता है अगर आप gold silver के अंदर regularly काम करते हो तो आपको एक बार तो हमारी membership को लेके देखना चाहिए अगर आपको लगता है कि हमारा data आपके लिए useful नहीं है तो आप अगले महिने अपनी membership को cancel कर सकते हो लेकिन हम बताएंगे कि एक बार तो membership लेके आप हमारा analysis और data definitely देखे तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें comment दोरा जरूर बताएंगे अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक करे चानल को subscribe करे और वीडियो को अपने दोस्तों और पैचानवालों के साथ शेयर करना ना भूले तकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू